Welcome to the ENT channel. आज हम डिस्कस करेंगे कि Audiometry रिपोर्ट को कैसे पढ़ते हैं। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो काफ़ी संभव है कि आपने Audiometry कराई है पर आप उसको समझ नहीं पा रहे हो। तो आप ये देखो, इसमें दो ग्राफ हैं, एक ब्लू कलर का एक रेड कलर का। तो जो रेड कलर वाला है वो राइट ईयर का है। ये कैसे पता चला? रेड मतलब स्टार्ट होता है आर से और आर से स्टार्ट होता है राइट। सो ये याद रखने का तरीका है कि रेड वाला ग्राफ राइट ईयर का होगा, ब्लू वाला लेफ्ट ईयर का होगा। फिर आप इसमें दो लाइनें देख रहे हैं, एक ऊपर की लाइन एक नीचे की लाइन। जो ऊपर की लाइन है वो उसको बोलते हैं bone conduction, जो नीचे की लाइन है उसे बोलते हैं Air conduction. तो bone conduction और Air conduction का क्या मतलब है? आप ये समझो, जो bone conduction है वो आपका सुनाई बताता है जो नस के द्वारा हो रहा है, और जो नीचे वाला है वो Air conduction है, वो वो हियरिंग है जो कान के पर्दे और हड्डियों से द्वारा अंदरूनी कान पे ट्रांसफ़र हो रहा है। तो हमेशा Air conduction वाली लाइन नीचे होती है, क्योंकि अगर hearing loss है Air conduction के साथ तो वो bone conduction पे ऐड होता है। तो, तो इसमें दो लाइनें बताती हैं। अगर नस खराब है तो ऊपर की लाइन भी नीचे आ जाएगी, और अगर पर्दे में छेद है तो नीचे वाली लाइन ज़्यादा नीचे आएगी। सो, जब भी कोई बोले कि सुनाई कम दे रहा है तो आप दो तरीके से डिफाइन करिए, क्या नस में खराबी है या जो वो कान के अंदर मैकेनिज्म है जिससे साउंड ट्रांसफ़र हो रही है उसमें डिफेक्ट है। अगर वो अपरेटस में डिफेक्ट है तो नीचे वाली लाइन नीचे जाएगी, अगर नस खराब है तो ऊपर वाली लाइन नीचे जाएगी। अगले ऑडियोग्राम में आप देख पा रहे हैं कि राइट ईयर जो लाल लाइन दर्शाता है वो उसमें काफ़ी नीचे hearing loss हो गया है और दोनों लाइनें स्टार्टिंग में बहुत पास है बट बाद में थोड़ा डिस्टेंस पे है, बट स्टिल वो 60 डेसिबल के काफ़ी नीचे है bone conduction. ये एक तरीके का बोन hearing loss है जिसमें हाई frequency बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हुई है, जबकि लेफ्ट ईयर में बहुत मामूली सा nerve deafness है। अगले ऑडियोग्राम में देख पा रहे हैं कि दोनों ही कानों में अच्छा खासा hearing loss है और इसमें दोनों लाइनें दोनों कानों में बहुत पास-पास है, तो ये प्योर nerve deafness या सेंसरीन्यूरल hearing loss है। ऐसा ग्राफ अक्सर बड़ी उम्र में देखने को मिलता है, जहां उम्र के साथ-साथ जो सुनाई कम होता है, जिसे हम presbyacusis कहते हैं, उसके कारण ऐसा hearing loss मिलता है। अगले ऑडियोग्राम में आप देख पा रहे हैं कि दोनों लाइनों में काफ़ी अंतर है। जो नीचे वाली लाइन काफ़ी नीचे है, ये राइट ईयर का है, रेड से डिनोट कर रहा है, और इसमें मोस्ट लाइकली पर्दा फट गया है और जो सुनने की हड्डियों को भी नुकसान पहुंचा है, क्योंकि इसमें काफ़ी गैप है। पर्दा फटने पे hearing loss तीस, चालीस, पैंतालीस डेसिबल तक होता है, बट अगर हड्डियाँ भी इन्वॉल्व होती है तो दोनों के बीच में काफ़ी गैप आ जाता है। तो ये प्योर conductive hearing loss है और इसमें नस नॉर्मल है। जितना भी hearing loss होता है हम उसको क्लासीफाई करते हैं कि वो माइल्ड है, मॉडरेट है, सीवियर है। हम 25 डेसिबल तक जो हियरिंग सुनने की क्षमता आती है हम उसको नॉर्मल मानते हैं। अगर hearing loss 25 से 40 के बीच में आए तो हम उसे माइल्ड कहते हैं या कम, और अगर 40 से 55 आए तो हम उसे मॉडरेट बोलते हैं जो थोड़ा ज़्यादा, और जो 55 से 70 आए तो हम उसे मॉडरेटली सीवियर बोलते हैं, और 70 से 90 के बीच में आए तो हम उसे सीवियर बोलेंगे, और 90 के ऊपर प्रोफाउंड मतलब ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा। सो, जब भी आपको कोई बताए कि मेरे को hearing loss हुआ है तो आप उसको बोल सकते हैं कि उसको mild, moderate, moderately severe, severe या प्रोफाउंड hearing loss है या नहीं है, एक कान में है, दोनों कानों में है। और आप ये भी क्वालिफाई करिए कि वो hearing loss Air conduction है या नर्व नर्व वाला hearing loss है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस छोटे से प्रेजेंटेशन से आपको कुछ कुछ ऑडियोग्राम के बारे में पता चला होगा। एटलीस्ट आप राइट ईयर का ऑडियोग्राम कौन सा है, लेफ्ट का कौन सा है, Air conduction hearing loss है, bone conduction hearing loss है, कितना सीवियर hearing loss है, ये कुछ बातें अब आप समझने लग गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और चैनल में ऐसे ही यूज़फुल इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप इसमें सब्सक्राइब करिए। Thank you.